कि नमस्कार अदाब मैं सोनू आप सुन नहीं करायम स्टोरी करायम स्टोरी में आप सभी का स्वागत है आसा करता हूँ आपकी फैमिली भी अच्छी होगी तो दोस्तों कहा गया है प्यार ओचीज है जो किसी सरहद और किसी दिवार को फादने में जरा भी देरी नहीं करती क्योंकि आप लोगों यह सुना होगा तुलसी दास जो की महान कभी हुए उन्होंने रमाइड की रचना की वो जब अपनी आउरत से मिलने के लिए अपने ससुराल जाते हैं तो ससुराल से पहले एक नदी पढ़ता है उसको पार करने के लिए वो एक मुर्दे पर बैठ जाते हैं और नदी पार हो जाते हैं उनको यह नहीं पता लगता कि मैं नाय पे बैठा हूँ या मुर्दे पर बैठा हूँ क्यूंकि उनके और मुर्दे के बीच में एक प्रेम था जिस प्रेम की वज़ा से वो यह चीज समझ नहीं पाते हैं उसके बाद जब सफुराल हो जाते हैं तो वहां पर जो दिवाल था वहां से एक सर्प लटक रहा था जिसको तुलसी दास देखते हैं लेकिन ओ यह समझते हैं कि उनकी वाइफ ने उनको ऊपर चड़ने के लिए रस्सा डाल रखा है लेकिन ओ रस्सा नहीं सर्प था उसको पकड़ कर ओ छट पर चड़ जाते हैं तो दोस्तों इ से उत्तर परदेश से ली गई है उत्तर परदेश का एक लड़का जिसका नाम मुलायम सिंग्यादों है वह बैंगलूरू में एक कंपनी में सुरच्छा-गाड का काम करता है वहां पर काम करने के उपरां मनुरंजन के लिए और आनलाइन लूडो खेलता है आनलाइन चाहेंगे इसका कोई पता नहीं आपकी इच्छा आप किसको करना चाहेंगे किसके साथ खेलना चाहेंगे तो उसके साथ में एक पाकिस्तानी लड़की जिसका नाम इक्रा जिवानी जो की 19 साल की थी पाकिस्तान में एक हैदराबाद नाम की जगा है वहां से उसके साथ जूड़ जाती है गेम खेलती है दोनों लोग डेली गेम खेलते हैं कुछ दिन बाद δोनों लोग आपस में नंबर ले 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 से पहले तो चैट से काम चलता है उसके बाते होने लगते है दोनों के बीच में प्यार हो जाता है और प्यार परवान इस तरीके से चड़ता है कि एक दिन मुलायम यादो जो था वो लड़की से कहता है कि मेरी इच्छा आप से मिलने की हो रही है वो लड़की कुछ दिन बाद ना आउ देखती है ना ताउ देखती है फरजी दस्ता बेच के बदवलत पाकिस्तान से नैपाल काठ मांडू के रास्ते होते हुए उत्तर परदेश में आ जाती है उत्तर परदेश से वो बैंगलूरू चली जाती है जहां पर वो लड़का मुलायम सिन्यादो उससे मिलता है जो की 24 साल का है सितंबर 2022 में वो और इकरा जिवानी दोनों साधी कर लेत हैं साधी करने के बाद दोनों लोग वहीं पर रहने लगते हैं लेकिन उनको नहीं मालूम था कि यह इंडिया की पुलिस है कि देख करके ही तुरंत भाफ जाएगी कि इसके बाद 22 जनवरी 2023 को इंडिया की पुलिस पकड़ती है पुश्टास में पता लगता है कि लड़की पाकिस्तान के हैदराबाद सहर से है जिसका नाम इकरा जिवानी है और लड़का उत्तर परदेश से है जिसका नाम मुलाइम सिम्यादो है उस लड़की को भारत आने के लिए जेल भेज देती है और जो लड़का है मुलाइम सिम्यादो उसको किसी को छुपाने के जुर्म में उसको भी जेल भेज दिया जाता है तो दोस्तों आज की कहानी कैसी लगी आप लोगों को अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट में जरूर बताईएगा चैनल को सब्सक्राइ और वीडियो को लाइक करिएगा फिर मिलते हैं इसी तरीके की और भी कहानी के साथ अगले प्सोड में तब तक के लिए नमस्कार